नमस्कार दोस्तों, DRDO के द्वारा एक बहुत ही बेहतरीन काम किया गया है light weight bullet proof jacket बनाकर, जो कि हमारी Indian army की रिक्वायरमेंट को सर्व कर पाएगा। यहां पर आप देख सकते हो DRDO develops bullet proof jacket weighing 9 KG meeting Indian army requirements. Although मैं आपको बता दूं कि हमारे देश के अंदर जो Bullet Proof Jacket है वो बड़ी मात्रा में पहले से बनाए जाते हैं, लेकिन यहां पर जैसा जैसा आपको पता होगा कि जो गन्स हो गए, राइफल्स हो गए, उनकी टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, तो दूसरी तरफ जो Bullet Proof Jackets होते हैं उसमें भी हमें बेटर एडवांसमेंट करना होता है। लेकिन अगर हम उसको अच्छा करने की कोशिश करते हैं तो उसका जो वेट है वो बढ़ जाता है। लेकिन यहां पर DRDO ने क्या किया है, लाइट वेट बनाया है, जो कि मैं आपको इसका पूरा प्रोसीजर बताऊंगा वीडियो के अंदर। ये जो Bullet Proof Jacket है वो वर्क कैसे करता है और इतना लाइट वेट होने के कारण ये किस तरह से हमारे Indian army को मदद साबित कर सकता है। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप preparation कर रहे हो इस साल या फिर अगले साल के लिए, आप हमारे यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको comprehensive वे में Static, करंट, हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए यहां पर एग्जैक्टली देखते हैं हुआ क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, DRDO के द्वारा डेवलप किया गया है defence research and development organisation. तो ये 9 किलो का है, ये जो पूरा जैकेट मैंने आपको दिखाया पिक्चर में, ये 9 किलो का है, which meets the qualitative requirement, क्योंकि हमारी Indian army एक पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट दे देती है कि इतना वेट होना चाहिए, इस वाले बुलेट को ये क्रॉस नहीं करना चाहिए। तो हर एक चीज को जो रिक्वायरमेंट है वो यहां पर अब हो चुका है, जो DRDO ने इसको डेवलप किया है। और इसी को आप देख सकते हो यहां पर कि DRDO के द्वारा ट्वीट किया गया और हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने भी कॉन्ग्रेचुलेट किया और साथ में यह भी कहा India needs more such innovative product design and development to realise the dream of Atmanirbhar Bharat. यहां पर सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि DRDO के किस लेबोरेटरी के द्वारा किया गया आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि DRDO के आप देखोगे तो देश भर के अंदर बहुत सारे आपको लेबोरेटरीज देखने को मिलेंगे। तो कानपुर के अंदर ये वाला लेबोरेटरी है, defence materials and store research and development establishment, इनके द्वारा ये पूरा डेवलप किया गया है। लेबोरेटरी के अंदर जितने भी नए नए टेक्नोलॉजी के प्रकार की चीजें हैं उसको यहां पर ध्यान में रखते हुए इसको बनाया गया है। लेकिन इसकी टेस्टिंग आपको देखने को मिलेगी चंडीगढ़ के अंदर। चंडीगढ़ के अंदर यहां पर टर्मिनल बैलिस्टिक रिसर्च लैब है, जहां पर इसकी टेस्टिंग की गई है और जिसके तहत बताया जा रहा है कि bureau of Indian standard BIS का मार्क इसको मिल चुका है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो बुलेट आप ये जो आप Bullet Proof Jacket देख रहे हो यहां पर, इसके अंदर बेसिकली बताया जा रहा है कि फ्रंट हार्ड आर्मर पैनल लगा हुआ है। मतलब कि ये जो फ्रंट में आप देखोगे ना तो यहां पर हार्ड मटेरियल टाइप की चीजें लगी हैं, क्योंकि यूजुअली क्या होता है कि ये जो Bullet Proof Jacket होते हैं वो फैब्रिक के बने होते हैं। मैं आपको इसकी पूरी वर्किंग दिखाऊंगा तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो बेसिकली अभी तक क्या हो रहा था कि साढ़े दस किलो के आसपास इसका वजन हो रहा था, तो यहां पर हमें फर्दर इसको रिड्यूस करने की आवश्यकता थी, तो नौ किलो का फाइनली ये आपको देखने को मिलेगा। लेकिन प्रश्न आता है कि इससे फायदा क्या होगा। देखो, हर एक ग्राम, मैं किलो की तो बात ही नहीं कर रहा हूं, अगर थोड़ा-थोड़ा ग्राम भी अगर हम इसमें रिड्यूस कर पाते हैं तो ये कंफर्ट लेवल को बढ़ा देता है जो हमारी सेना उसको पहनती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहां पर हम सर्वाइव भी कर जाते हैं। अगर बुलेट लगता है तो सर्वाइव भी कर पाएंगे, प्लस यहां पर कंफर्टेबल होगा, हमारी जो मूव करने की शक्ति है वो इससे ज्यादा बढ़ जाती है। और इसी की वजह से ये जितने भी लैब्स मैंने आपको बताए वहां पर स्पेसिफिक मटेरियल्स और प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और ऑब्वियसली बात है DRDO इसको रिवील तो नहीं करेगा कि हमने कैसे क्या क्या किया है, लेकिन यहां पर ये सारी चीजें बताई गई हैं। I hope कि समझ में आ गया होगा। लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं, हमारे देश के अंदर एक्सपोर्ट भी बड़ी मात्रा में किया जाता है। 18 देशों को हम एक्सपोर्ट करते हैं जो Bullet Proof Jacket होता है। और यहां पर इंडस्ट्रियल लाइसेंसेस दिया हुआ है हमारे देश के अंदर 15 कंपनीज को, 15 कंपनीज को हमने दिया है, जिनके पास कैपेसिटी है हर साल 10 लाख से भी ज्यादा Bullet Proof Jacket बनाने की। तो एक अच्छी बात है कि हम अपने देश की रिक्वायरमेंट तो पूरी कर ही रहे हैं, लेकिन बाहर एक्सपोर्ट भी यहां पर कर रहे हैं। इसके अलावा यहां पर आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, आपके exam में आ सकता है कि रिसेंटली शक्ति नाम का जो है न्यूज में चल रहा था। तो ये बेसिकली क्या हुआ है कि Indian army के जो जवान हैं उन्हीं के द्वारा यहां पर वर्ल्ड का पहला, जी हां, वर्ल्ड का पहला flexible bullet proof vest for both male and female. Usually क्या होता है, जो Bullet Proof Jacket होते हैं मेल के लिए अलग होता है, फीमेल के लिए अलग होता है, लेकिन ये यूनिवर्सल बनाया गया है, मेल फीमेल दोनों ही इसको पहन सकते हैं, जैसा कि आप यहां पर पिक्चर में देख पा रहे होंगे। तो शक्ति के नाम का ये थर्टीन जनवरी का ही न्यूज है, तो इसी साल का न्यूज है, ध्यान रखिएगा। शक्ति नाम का ये Bullet Proof Jacket बनाया गया था। चलिए अब हम आते हैं कि आपको पूरा कारण समझ में आ जाएगा। मैंने आपको बताया ना कि ये Bullet Proof Jacket में आगे फ्रंट हार्ड आर्मर लगाया गया है, वो सारी जो साइंस है इसके पीछे मैं आपको बताता हूं। देखो, Bullet Proof जो वेस्ट होता है जैकेट काम कैसे करता है, इसको आप एक एग्जांपल से समझ सकते हो। फुटबॉल सॉकर के अंदर आपने देखा होगा इस तरह का नेट लगा होता है, राइट। तो जब भी कोई गोल मारता है तो बॉल क्या है, इधर की तरफ पुश हो रहा है, तो नेट क्या करता है, बेसिकली बॉल को रोक लेता है, राइट, आगे जाने से। ये तो हम सबको पता है। लेकिन ये बॉल रोकने का कारण एक ये है कि ये जो फैब्रिक्स आप देख रहे हो ना, यहां पर इतने सारे फैब्रिक्स लगे हुए हैं, इसका जो इंपैक्ट है, ये जो फॉरवर्ड मूवमेंट है, एनर्जी है, वो सिर्फ यहीं पर नहीं होती, वो स्प्रेड हो जाती है पूरे फैब्रिक के अंदर, ये स्प्रेड हो जाती है, जिसकी वजह से बॉल यहीं पर रुक जाता है, उसको रोक, रोका जाता है। सेम यही प्रिंसिपल, जो प्रिंसिपल मैंने आपको यहां पर बताया सॉकर के फुटबॉल फील्ड के अंदर, सेम यही प्रिंसिपल आपका Bullet Proof Jacket में भी काम करता है। Bullet Proof Jacket के अंदर यहां पर जो फैब्रिक्स होते हैं बहुत ही ज्यादा यहां पर, अ, मा-, मामूली आपको गैप देखने को, मतलब दिखता भी नहीं है वैसे तो, अ, खुली आंखों से, तो यहां पर क्या बहुत टाइट इस तरह से बना दिया जाता है। तो इस तरह का फैब्रिक होता है, अगर बुलेट यहां पर आता है तो बुलेट ऑटोमेटिकली फ्लेक्सिबल होके वो आपका यहीं पर रुक जाता है। लेकिन इसके अंदर ध्यान रखिएगा, जो फैब्रिक बनता है, जैसे कि यहां पर तो क्या है बहुत सारे गैप आपको देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से ये बॉल थोड़ा सा ज्यादा पुश हो जाता है। तो Bullet Proof Jacket के अंदर हमें क्या इंश्योर करना होता है कि ये जो फैब्रिक है वो बहुत ज्यादा क्लोज होना चाहिए, ठीक है, उसमें कोई भी गैप नहीं होना चाहिए। अगर ज्यादा गैप होगा तो अगेन बुलेट जो है हमारे शरीर के अंदर एंटर कर सकता है।
इसी की वजह से मॉडर्न टेक्नोलॉजी के ज़माने में यहाँ पर जो सिंथेटिक फाइबर्स वगैरह हैं, सिंथेटिक फाइबर्स वगैरह, वो काफ़ी हेल्प करते हैं इस तरह के फैब्रिक्स को बनाने में, जिसकी वजह से आज हम Bullet Proof Jacket बना सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो विश्व में सबसे पहली बार 1965 में एक केमिकल कंपनी है डूपॉन्ट। देखो डूपॉन्ट के बारे में अगर आपको और जाना है ना, तो एक, अ, मैंने फिल्म देखी थी, हॉलीवुड फिल्म है, आई थिंक क्या डार्क वाटर नाम से शायद, हाँ डार्क वाटर, ये इसके अंदर दिखाया गया किस तरह से डूपॉन्ट जो है ये सिंथेटिक फाइबर वगैरह बनाते हैं, तो केमिकल वगैरह इनका रिलीज किया जाता था, जिसकी वजह से वो पूरे फिल्म में इसके बारे में बताया गया था। लेकिन इन्होंने बेसिकली इसकी शुरुआत की थी फाइबर बनाने में, हाई स्ट्रेंथ के फाइबर, लो वेट का फाइबर बनाया जाता था और, अ, ये बेसिकली कहलाता था केवलार, ठीक है। और इसी की मदद से आगे चलकर ये जो Bullet Proof Jacket है इसी की मदद से बनाया जाने लगा, जो सिंथेटिक फाइबर होते हैं। लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम क्या है कि जो नॉर्मल आज के डेट में जो लो कैलिबर वाले हैंड गन्स होते हैं उसको तो ये फाइबर वाले जैकेट्स रोक लेता है, लेकिन आज के डेट में ये जो हाई पावर्ड वेपन्स हैं, जैसे राइफल हो गया जिसकी स्पीड और स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है, उसको क्या करेगा ये Bullet Proof Jacket रोक नहीं पाता और वो हमारे बॉडी के अंदर पेनिट्रेट कर पाता है। इसकी वजह से, ये सारी चीजों की होने की वजह से हमें हार्ड Bullet Proof आर्मर जो है वो उसकी वजह से बना हुआ होना चाहिए, सेरेमिक का, मेटल्स का ये बना होना चाहिए। आगे फ्रंट में जो, अ, Bullet Proof Jacket होता है उसके फ्रंट में इस तरह का कुछ हार्ड मटेरियल लगा होना चाहिए जिसकी वजह से राइफल वाले बुलेट्स को भी ये रोक सके। लेकिन अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो क्या होगा, इसका वेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और वेट बढ़ जाएगा तो आर्मी वैसे ही उसको यूज नहीं कर पाएगी। इसी की वजह से यहां पर ये वाला जो अभी लाइट वेट बनाया गया है, ये वाला जो जैकेट आप देख रहे हो, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमने वो चीज अचीव कर लिया है कि ये राइफल वाले बुलेट्स को भी रोक पाएगा, प्लस यहां पर इसका वेट भी उतना ज्यादा नहीं है। तो इसी की वजह से ये वाला जो Bullet Proof Jacket है वो इतना ज्यादा सिग्निफिकेंट है, इंपॉर्टेंट है। आई होप कि इसके बारे में जितनी भी जानकारी देनी थी मैंने अब आपको यहां पर दे दिया है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, डिफेंस से ही रिलेटेड है, आईएनएस खुरकी और आईएनएस विनाश के बारे में। बताइए, इसको ध्यान से पढ़िए कौन सा करेक्ट होगा, और इसका जो राइट आंसर है आपको मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.